लेखक निर्देश अक्विकास बहल की फिल्म में अमिताब बच्चन का किरदार बागबान की याद दिलाता है जिसमें अमिताब बच्चन इसी तरह अपने बच्चों को सक्त अंदाज में सीख देते नजर आये थे विचार के स्तर पर कहानी रुचिकर लगती है लेकिन लेखन के स्तर पर विकास बहल फिल्म में चूप गए दिखते हैं इंसान की मृत्यू के बाद उसका अंतिम संस्कार उसकी इच्छा के अनुसार किया जाए या हजारों साल से जो रीती रिवाज और परंपराएं चली आ रही है उसके मुताबिक आज की नई पीडी का इस पर अपना अलग तर्क है और वर्षों से चलिया रही रीती रिवाज और परंपराओं का अपना अलग मत लेखक निर्देश अक्विकास बहल ने इसी बहस पर अपनी नई फिल्म गुडबाई का निर्मान किया है फिल्म में अमिताब बच्चन का किरदार बागबान की याद दिलाता है जिसमें अमिताब बच्चन इसी तरह अपने बच्चों को सकत अंदाज में सीख देते नजर आये थे मंगल वार को 80 साल के होने जा रहे अमिताब बच्चन की कमपनी सरस्वती एंटेटेन्मंट इस फिल्म की निर्माता भी है फिल्म कुडबाई के लेखक निर्देशक विकास बहल ने चार साल पहले बेंगलूरू के अपने एक मित्र से सुना कि उनके पिताजी को मृत्यू का भाए नहीं था वो तो इस बात से खुश थे कि मृत्यू के बाद वो भगवान क्रिश्न के पास चले जाएंगे उन्होंने कहा कि मेरे मरने के बाद तुमको जो भी करना होगा एकी दिन कर देना हर साल मेरा श्राध मत करना क्योंकि मैं ठीक उसी तरह से डिस्टब हो जाऊंगा जिस तरह से अगर तुम किसी पार्टी में इंजोई कर रहे हो और मैं बार बार फोन करूँ इसी थीम पर विकास बहल ने गुडबाई बनाए और पिता के बजाए कहानी के केंद्रबिंदू में मां को रख दिया विचार के स्तर पर कहानी रुचिकर लगती है लेकिन लेखन के स्तर पर विकास बहल फिल्म में चूप गए दिखते हैं मृत शरीर को नहला कर उसके कान और नाक में रूई डाली जाती है इसके पीछे वैज्ञानिक मान्यता यह है कि मृतक के शरीर के अंदर कोई कीटानू ना जा सके पैर के दोनों अंगूठों को बांध दिया जाता है ताकि शरीर की दहिनी नाड़ी वबाई नाड़ी के सहयोग से मृत शरीर सूक्षम कश्ट दायक वायू से मुक्त हो जाए बेटी को यह सब अंध्विश्वास लगता है उनका मानना है कि मां को यह सब पसंद नहीं था उसकी अपने पिता से बहस हो जाती है पिता का कहना है कि हजारों साल से चले आ रहे रीती रिवाज अंध्विश्वास कैसे हो सकते हैं वो अपने बच्चों को डांगते हुए कहते हैं हजारों सालों से ये रीती रिवाज चले आ रहे हैं अगर तुम्हें उनमें विश्वास नहीं है तो इसमें दुनिया की गल्ती नहीं है बाद में उन्हें भी एहसास होता है कि उन्होंने यह कभी जानने की कोशिश ही नही की कि आखिर में उनकी पतनी क्या चाहती थी। इंसान अपनी मौत किस तरह से चाहता है और मौत के बाद परिवार वाले किस रीती रिवाज से मृतक का दाह संसकार करते है। तरीका बहुत अच्छा है। इससे फीगा भी ठीक रहता है और बच्चा भी मिल जाता है। लेकिन पूरी फिल्म में इस बात का कहीं भी जिक्र नहीं है कि दमपती के बाकी तीन बच्चे भी गोह लिए गए हैं या उनकी खुद की संताने हैं। अभिने के लिहाज से रश्म और जैसा अभिने उनका होना चाहिए था वैसा असरदार ये किर्दार नहीं है। बीती सदी के महानायक कहलाया मिताप बच्चन के अभिने में वी ऐसा कुछ नहीं है जो वह पहले न कर चुके हूं। अभिने उनका शांदार है लेकिन ऐसा ही अभिने वह पहले भी कर चुके हैं। हाँ, अस्थी विसर्जन के बाद वाले द्रिश्य में जरूर वह दर्शकों को रुला देते हैं। फिल्म में बड़े छोटे कलाकारों की भरमार है जिन में नीना गुपता, आशी इश्विद् पाविल गुलाटी, एली अवराम और साहिल महता का अभिने वी बस ठीक ठाक साही है। कहानी से लेकर निर्देशन, अभिने और गीत संगीत की स्तर पर अंतक समझ नहीं आता कि आखिर विकास बहल कहना क्या चाहते हैं। बेटी अपनी जीत की खुशी अपनी मां से नहीं पाई, इसका उसे दुख होता है। लेकिन ये जीत क्या थी, इसका फिल्म में कहीं भी जिक्र नहीं है। फिल्म में कहने को नौगाने हैं, लेकिन जैकाल महाकाल के अलावा ऐसा कोई गीत नहीं, जो आपको याद रह सके। फिल्म की शूटिंग देहरादोन और में भी की गई है लेकिन यहां की खूबसूरती परदे पर अपने नैसरगिक रूप में नजर नहीं आती। फिल्म का संपादन भी और चुस्त हो सकता था। मूवी रिव्यू, गुडबाई, कलाकार, अमिताब बच्चन, रश्मिका मंदाना, नीना गुपता, आशी श्व झाल